नए साल से जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं और जिनका ऑब्लिगेशन है कि गरीब लोगों को 10 परसेंट आई और 25 percent OPD free of cost treatment देंगे, उन्होंने एक नई प्रॉब्लम शुरू कर दी है। जितने भी पेशेंट्स हैं, चाहे वो आईपीडी के हैं, चाहे ओपीडी के हैं, चाहे नए हैं, चाहे पुराने हैं, उन सबको ट्रीटमेंट उन्होंने मना कर दिया है और ये कहा है कि पहले आप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाइए और वहाँ से जो है लिखवा के लाइए हमारे हॉस्पिटल के लिए, तभी हम देखेंगे। और उनका ये भी कहना है कि ये जो निर्देश हैं वो दिल्ली सरकार ने दिए हैं। उसका असर ये हुआ है कि दिल्ली के अंदर करीब करीब सभी गरीब लोगों का जो इलाज हो रहा था या होने वाला था, वो सारा का सारा रुक गया है। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि प्राइवेट हॉस्पिटल जिनको हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने जो है निर्देश दिया है कि गरीब लोगों को वो ट्रीटमेंट देंगे, वो कैसे उनको डिपेंडेंट बना सकते हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल के ऊपर। वो तो जो राइट है गरीब लोगों का उनसे ट्रीटमेंट लेने का, वो सरकारी हॉस्पिटल के इलाज से इंडिपेंडेंट है। <clears throat> प्राइवेट हॉस्पिटल आप ये तो मना कर सकते हैं कि हमारे पास जो 10 परसेंट बेड है वो भरे हुए हैं और आपको क्योंकि बेड चाहिए तो हम बेड नहीं दे सकते, या ओपीडी 25 परसेंट से ऊपर हो सकती है, हो गई है, इसलिए हम आपको मना करते हैं। लेकिन with in 25 percent OPD and 10 percent IPD private hospital तो किसी को मना ही नहीं कर सकते हैं। और जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस हैं उसके अंदर ये है कि जो एलिजिबिलिटी है वो जो परिवार है गरीब का, उसकी जो इनकम है वो अनस्किल्ड लेबरर की इनकम के साथ जोड़ा है दिल्ली की, और जो आज की तारीख में कोई पंद्रह हजार चार सौ बयासी रुपये प्रति माह है। मतलब कोई परिवार दिल्ली का या हिंदुस्तान के किसी भी हिस्से का पंद्रह हजार चार सौ बयासी रुपये से कम प्रति माह उनकी इनकम है, वो सारे के सारे एलिजिबल हैं। और उसके लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है कि उनके पास जो है राशन कार्ड होगा या इनकम सर्टिफिकेट होगा, और अगर कुछ भी नहीं है तो अंडरटेकिंग के बेसिस पे जो है वो प्राइवेट हॉस्पिटल से ट्रीटमेंट ले सकते हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकता है कि जो भी डायरेक्ट पेशेंट्स आते हैं उनकी डिटेल जो नज़दीक का लिंक्ड गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसको भेज सकता है, और वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल की जिम्मेदारी है वो देखना कि वो उसकी एलिजिबिलिटी ठीक है या नहीं है। दूसरा ये भी देखना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल उसको ट्रीटमेंट दे रहा है वो ठीक दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो लेकिन जो प्राइवेट हॉस्पिटल मना कर रहे हैं वो तो बिल्कुल गलत कर रहे हैं। अभी आठ तारीख को जो है वेंकटेश्वर हॉस्पिटल ने मना कर दिया है। अभी आ, कल जो है वो एक और हॉस्पिटल है महाराजा इंटरनेशनल हॉस्पिटल उसने मना कर दिया। और भी सारे हॉस्पिटलों के अंदर जो है इलाज रुक गया है। तो दिल्ली सरकार को चाहिए कि वो तुरंत इसको जो है क्लैरिफाई करे और इनको बोले कि ये जो है इलाज कंटिन्यू करें और नहीं करते तो इनके खिलाफ एक्शन लें। हैं डीडीए जिसने ज़मीनें दी हैं वो भी एक्शन ले। हैं thank you.